ये क्वेश्चन देखने से पहले अगर आपने क्वेश्चन सेवन नहीं देखा तो पहले मैं ये रिकमेंड करता हूँ कि उसको देख लेना, क्योंकि ये क्वेश्चन उसके साथ लिंक्ड है। ओके, तो पहले आप उस क्वेश्चन को देख लेना, उसके बाद ही आप इस क्वेश्चन को देखना। So this question says if the triangle ABC in the question seven above is revolved about the side five centimetre. तो जैसे पिछले क्वेश्चन में हमने क्या किया था कि हमने इस ट्रायंगल को ट्वेल्व सेंटीमीटर वाली साइड के अबाउट रोटेट किया था तो एक कोन बना था। इसमें वो कहता है कि फाइव सेंटीमीटर वाली साइड के अबाउट इसको रोटेट करो। तो इस केस में आप इसको ये वाली साइड के अबाउट रोटेट करोगे तो ये आपका जब ऐसे रोटेट होगा तो ये यहाँ पे आपका एक कोन बनेगा, ठीक है। तो ये आपकी कोन की हाइट जो है वो इस बार क्या हो जाएगी, फाइव सेंटीमीटर, और ये तो स्लांट हाइट ही रहेगी, ये जो हाइपोटेन्यूज है ये तो बाहर बाहर वाली साइड ही रहेगा, तो ये तो थर्टीन सेंटीमीटर ही रहेगा। ये जो है नीचे वाली साइड जो इसके साथ परपेंडिकुलर है, ये जो साइड है ये इसका रेडियस बन जाएगी, ठीक है। Then find the volume of the solid so obtained. तो पहले तो हम इसका वॉल्यूम निकाल लेते हैं। तो solid जो बनेगा वो क्या बनेगा, वो एक कोन बनेगा। सो, इस केस में हमारा एच क्या हो जाएगा, इसकी हाइट हो जाएगी फाइव सेंटीमीटर कोन की, और इसका रेडियस कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा ट्वेल्व सेंटीमीटर। और वापस से कोन के वॉल्यूम का, क्योंकि जो solid फिगर बनेगी इसको घुमा के वो कोन बनेगा, और कोन का वॉल्यूम क्या होता है, one by three pi r square h, यानी कि वन बाय थ्री पाई को अभी मैं पाई ही छोड़ रहा हूँ जैसे मैंने पिछले क्वेश्चन में छोड़ा था। आर की वैल्यू ट्वेल्व, तो यानी कि ट्वेल्व इंटू ट्वेल्व कर देते हैं, ट्वेल्व स्क्वायर की जगह ट्वेल्व इंटू ट्वेल्व लिख दिया। और एच कितना है, एच है मेरे पास फाइव, तो ये थ्री इंटू फोर, तो इसको जब आप सॉल्व करोगे तो ये आ जाएगा four into five twenty into twelve is two forty pi centimetre cube. अब सेकंड पार्ट इसका ये कहता है find also the ratio of the volumes of the two solids obtained in question seven and eight. अब देखो क्वेश्चन सेवन में हमारे पास जो कोन आया था उसका वॉल्यूम कितना था, वन हंड्रेड पाई सेंटीमीटर क्यूब, ठीक है। तो ये इतना था। अब वो ये कह रहा है कि क्वेश्चन सेवन में जो कोन बना था उसका वॉल्यूम और इस क्वेश्चन में जो कोन बना है उसका वॉल्यूम, इन दोनों की रेशो फाइंड आउट करो। तो अब ये रेशो कितनी हो जाएगी, one hundred pi is to two forty pi. तो ये पाई के साथ पाई कट गया, सो इसलिए हमने इसको ऐसे छोड़ा था क्योंकि पाई के साथ पाई कट जाता है, ठीक है, तो आपकी कैलकुलेशन आसान हो जाती है। अदरवाइज ये क्या फ्रैक्शंस में चला जाएगा और हो सकता है इनफाइनाइट फ्रैक्शंस में चला जाए तो फिर वो फ्रैक्शंस निकालनी मुश्किल हो जाती है समटाइम्स। तो इसलिए आप विजुलाइज करके चीज़ों को वैसे छोड़ भी सकते हो। अब यहाँ से ज़ीरो के साथ ज़ीरो कट गई तो ये हो गया टेन is to twenty four, तो यहाँ पे अभी भी 2 पे डिवाइड हो जाता दोनों साइड से, तो five is to twelve is the answer. So that's it from this tutorial. Keep watching Mathemafia.